Hello students, welcome to Shiv Shankar biology. Shiv Shankar biology में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग का चल रहा था BCECE plus NEET exam 2021 के लिए Animal Kingdom का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आज आपका तीसरा क्लास है Animal Kingdom का और आज अंतिम क्लास है Animal Kingdom से Objective Question का। वीडियो पूरा देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन कहता है, बाह्य रूप से नर व मादा कॉकरोचों को पहचाना जा सकता है। ऑप्शन ए नर के गुद सुख से, ऑप्शन बी मादा के गुदलुम से, ऑप्शन सी मादा के गुदलुम एवं छुगिकाओं से, और ऑप्शन डी बी और सी दोनों से। तो देखिए, बाहरी रूप से जो नर और मादा कॉकरोच को पहचाना जा सकता है, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन, कीटों में कायांतरण का नियम नियमन होता है। ऑप्शन ए फेरोमोन द्वारा, ऑप्शन बी थायरॉक्सिन द्वारा, ऑप्शन सी एक्टिसोन द्वारा, एक, एक डीसोन द्वारा, और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो कीटों में कायांतरण का नियमन जो होता है वो एक डी सोन द्वारा होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कहता है वह कीट जो बीमारियों का सर्वश्रेष्ठ यांत्रिक वाहक होता है। Option A Pediculus, option B Cimex, option C Musca और ऑप्शन डी जीनोप्लासेला। तो देखिए, वह कीट जो बीमारियों का सर्वश्रेष्ठ यांत्रिक वाहक होता है, तो सर्वश्रेष्ठ यांत्रिक वाहक होता है आपका मस्का। तो right answer option number C. अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन इकाइनोडर्मेटा में पाया जाता है? ऑप्शन ए द्विपार्श्व सममित, ऑप्शन बी क्षारीय सममित, ऑप्शन बी छिद्रित शरीर, ऑप्शन डी नर्म त्वचा। तो ये इकाइनोडर्मेटा में पाया जाता है क्षारीय सममिति, यानी कहने का मतलब कि अरीय समिति। तो right answer option number B. उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, वयस्क खरगोश के गुर्दे होते हैं। ऑप्शन ए प्रोनेफरस और option B metanephros, option C mesonephros और ऑप्शन डी ओपियोस्थेनोफरस। तो देखिए, वयस्क के खरगोश के गुर्दा जो होता है ना मेटानेफेरस होता है। तो right answer option number B. अगला क्वेश्चन कहता है, एक अंडे देने वाला स्तनी है। Option A kangaroo, option B platypus, option C koala और ऑप्शन डी व्हेल। तो एक अंडे देने वाला स्तनी जो होता है वो होता है प्लेटिप-, प्लेटिपस। तो राइट आंसर हो जाएगा प्लेटिपस। उसके बाद अगला क्वेश्चन, पोरीफेरा में पाया जाने वाला सबसे साधारण प्रकार का नाल तंत्र है। ऑप्शन ए एस्कन प्रकार का, ऑप्शन बी ल्यूकेन प्रकार का, ऑप्शन सी साइकन प्रकार का और ऑप्शन डी रेडियल प्रकार का। तो पोरीफेरा में जो पाया जाने वाला सबसे साधारण यानी नॉर्मल जो प्रकार का तंत्र नाल तंत्र होता है वो क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, टिनिया के बारे में क्या सही है? ऑप्शन ए नर अंग पश्च देह खंडों में होते हैं। ऑप्शन बी नर अंग अग्र देह खंडों में होते हैं। ऑप्शन सी मादा अंग अग्र देह खंडों में होते हैं। ऑप्शन डी परिपक्व देह खंडों में दो नर व मादा अंग पाए जाते हैं। तो आपका टिनिया के बारे में जो सही शब्द अंश कथन है वो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, एस्केरिस का लार्वा कहलाता है। एस्केरिस का लार्वा क्या कहलाता है? Option A cysticercus, option B rhabditiform, option C hexacanth और ऑप्शन डी ऑन्कोस्फीयर। तो एस्केरिस का जो लार्वा होता है वो रेबडिटी फॉर्म कहलाता है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन कहता है, पक्षियों का ध्वनि यंत्र कहलाता है। Option A pygostyle, option B larynx, option C syrinx और ऑप्शन डी साइनेसेक्रम। तो पक्षियों का जो ध्वनि यंत्र होता है वो क्या कहलाता है? तो right answer option number C. उसके बाद अगला क्वेश्चन, वयस्क क्यूलेक्स व एनोफिलीज को पहचाना जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए मुखांग या रंग द्वारा, ऑप्शन बी बैठने के ढंग से, ऑप्शन सी श्रृंगिकाओं या पंखों से और ऑप्शन डी पोषी व्यवहार यानी आदतों द्वारा। तो वयस्क क्यूलेक्स व एनाफिलीज को पहचाना जा सकता, कैसे पहचान सकते हैं? तो राइट आंसर यहाँ पे आपका हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, कौन सा मोलस्कन वर्ग है जिनमें नेत्र कशेरुकियों के नेत्रों के समान होते हैं? Option A Bivalvia, option B Gastropoda, option C Pelecypoda, option D Cephalopoda. तो मोलास्कन वर्ग पूछता है जिसमें नेत्र कशेरुकियों नेत्रों के समान होता है। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, तारामीन संबंधित है। ऑप्शन ए एस्टीराइडिया वर्ग से, ऑप्शन बी ऑफियूरिडिया वर्ग से, ऑप्शन सी होलोथुरिडिया वर्ग से और ऑप्शन डी क्रीनाइडिया वर्ग, वर्ग से। तो देखिए तारमीन संबंधित है तो राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, अरस्तु की लालटेन निम्न वर्ग में पाई जाती है। Option A Echinoidea, option B Asteridae, option C होलो यूरिडिया, ऑप्शन डी हॉफी यूरिडिया। तो देखिए अरस्तु का जो लालटेन निम्न वर्ग में पाया जाता है, अरस्तु की लालटेन, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है भारत का बुल फ्रॉग यानी बुल मेढक है। Option A Rana tigrina, option B R sylvatica, option C R eucatesbiana और ऑप्शन डी आर एस्क्यूलेंटा। तो भारत का बुल फ्रॉग जो बोला जाता है, बुल मेढक, वो राना टिग्रिना को बोला जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन, मनुष्यों की ग्रीवा कैसी होती है? ऑप्शन ए व्हेल के समान, ऑप्शन बी खरगोश से अधिक, ऑप्शन सी घोड़ों से अधिक और ऑप्शन डी जिराफ से कम। तो मनुष्यों की जो ग्रीवा कशेरुकाएं होती है वो होता है व्हेल के समान ही। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है व्हेल, चमगादड़ व चूहे में क्या समानता है? ऑप्शन ए ग्रीवा की अनुपस्थिति, ऑप्शन बी वक्ष व उदर के मध्य पेशीय डायफ्राम, ऑप्शन सी शरीर के उच्च ताप से बचने के लिए बाह्य उदरीय वृषण और ऑप्शन डी बाह्य कर्णों की उपस्थिति। तो राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है गोरिल्ला, चिंपैंजी, बंदर व मनुष्य सभी संबंधित होते हैं। ऑप्शन ए समान जाति से, ऑप्शन बी समान वर्ग से, ऑप्शन सी समान कुल से, ऑप्शन डी समान गण से। तो गोरिल्ला, चिंपैंजी, बंदर सब व मनुष्य सब जो संबंधित होते हैं, तो right answer option number D समान गण से। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है सभी कशेरुकियों में पाया जाता है। ऑप्शन ए वृक्क निवाहिका तंत्र, ऑप्शन बी पृष्ठीय खोखला केंद्रीय केंद्रिका तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन सी चार कोष्ठीय आधार हृदय, ऑप्शन डी ग्रासनीय गिल दरारें। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला क्वेश्चन, मेढक में श्लेष्मा सहायता करती है बनाने में। ऑप्शन ए मोटी त्वचा को, ऑप्शन बी शुष्क त्वचा को, ऑप्शन सी चिकनी त्वचा को और ऑप्शन डी नमी युक्त त्वचा को। तो श्लेष्मा जो सहायता करती है तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका डी नमीयुक्त त्वचा को। उसके बाद अगला क्वेश्चन, किस समूह के सभी सदस्यों में लार्वा अवस्था पाई जाती है? ऑप्शन ए मेढक, छिपकली व कॉकरोच में, ऑप्शन बी एस्केरिस घरेलू मक्खी व मेढक में, ऑप्शन सी घरेलू मक्खी, केचुआ व मच्छर में, ऑप्शन डी तितली, मेढक व मच्छर में। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी तितली, मेढक व मच्छर में। उसके बाद अगला क्वेश्चन, कॉकरोच व स्तनियों के ट्रेकिया में समानता होती है। ऑप्शन ए जोड़ा प्रकृति यानी युगल प्रकृति, ऑप्शन बी अक्षय भित्तियाँ, ऑप्शन सी सिलिएटेड आंतरिक स्तर अस्तर, और उसके बाद डी सिर से उत्पत्ति। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उस तो स्टूडेंट्स ये था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Animal Kingdom का। उसके बाद चलेगा प्लांट किंगडम, उसके बाद रिप्रोडक्शन, उसके बाद जेनेटिक्स, पूरा सिलेबस का करवा देंगे दस दिन के अंदर। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिएगा।